सदाबहार लगिन माटी और जलवायु कैसन रहे के चाहिए सके ध्यान से सुनो। उष्ण समशीतोष्ण वाला जो ठाव है जहाँ कर तापमान 30 डिग्री से 40 डिग्री, न्यूनतम तापमान 5 डिग्री सेल्सियस रहे, हुआ इकर खेती बहुत बढ़िया है। माटी हलुक बालू में सा माटी रहले बेस है। इकर अलावे बलुई दोमट माटी जते रहे तो और बढ़िया। माटी में पानी कर जमाव नहीं होए चाहिए, ई गोठ के ध्यान में रखब। इकर उन्नत प्रभेद, इकर उन्नत प्रभेद में है आई सी चार नौ पाँच आठ एक और आई सी एक दो शून्य आठ तीन सात। इकर अलावे आई सी चार एक पाँच शून्य दो चार। तो चलो इतना तो होलक। अब देखब कि इके लगाए कर बेरा बेस बेरा कौन है। इके लगाए कर बेस बेरा है अक्टूबर से नवंबर कर मध्य। बिहिन लगाए कर दूरी दर से दर कर दूरी 40 सेंटीमीटर यदि राखब तो बढ़िया और पौधा से पौधा कर दूरी 30 सेंटीमीटर यदि रही तो और बढ़िया। चलो इकरो में उर्वरक और माइंद कर जरूरत है। तो एखन रोए के देख है 15 ton compost, 50 kilogram single super phosphate और 30 किलोग्राम पोटास कर प्रयोग कर देव। पटायक लगिन गरम कला में यदि 20 से 25 दिन कर भीतरे पटाए देव तो उपज बढ़िया होई और कटाई कर ले इकर संख्या बढ़ेल। अब तोड़ेक और कोड़ेक है। रोपे कर चार महीना कर बादे भूई कर सात सेंटीमीटर ऊंच पौधा कर कटनी कर देव और पतई मन के छांट के सुखाए देव। इकर उपयोगी भाग सूखल पतई, सूखल डायर और सूखल जैर ये सब उपयोगी है। सेले दो से चार टन सूखल पतई, एक दशमलव पाँच टन सूखल डायर और एक टन सूखल जैर पटाल अवस्था में और बेगुर पटायक अवस्था में उपज आधा हो जाए। अब इकर उपयोग देखो। कैंसर प्रतिरोधी है, उच्च रक्तचाप कर प्रतिरोधी, मधुमेह, आंव, मलेरिया, चरम रोग, मूत्रवर्धक, दस्त रोधक और चोट मन यदि लाग गेलक तो उके ठीक करे में ये बहुत उपयोगी है।